हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ भरवा करेले की सब्ज़ी, जो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस करेला बनेगा और बिल्कुल भी कड़वा नहीं बनेगा और बनाने में बिल्कुल आसान है। मैंने अपने चैनल पे और भी कई तरह के भरवा करेलों की सब्ज़ी डाल रखी है, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं, उन पर आपका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा। तो इसलिए आज मैं फिर आपके लिए एक और नई रेसिपी लाई हूँ भरवा करेले की। तो सबसे पहले आपको करेले लेने हैं, जिन्हें आपको अच्छे से वॉश कर लेना है। उसके बाद आपको इस तरह से इनको पील ऑफ कर लेना है। सभी करेलों को हम इस तरह से अच्छे से पील ऑफ करके रख लेंगे। सभी करेलों को पील ऑफ करने के बाद मैंने एक बाउल में ले लिया है इन करेलों को और अब आपको इसके ऊपर ऐड करना है नमक। मैं यहाँ पर वन एंड हाफ टेबल स्पून नमक ऐड कर रही हूँ। नमक को सभी करेलों के ऊपर अच्छे से कोट कर लेंगे और इसे हम कुछ देर के लिए साइड में रख देंगे जब तक कि हम आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। तो अब हम करेलों में भरने के लिए मसाला तैयार करेंगे। उसके लिए आपको एक बाउल में ऐड करने हैं ड्राई मसाले, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच ही हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, एक छोटी चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिएगा। साथ ही ऐड करेंगे एक चम्मच दरदरी कुटी हुई सौंफ और हाफ टेबल स्पून हम यहाँ पर अमचूर पाउडर भी ऐड कर लेंगे। बारीक कट की हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे थोड़ी सी और साथ ही एक चम्मच हम यहाँ पर सरसों का तेल ऐड कर लेंगे और इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए मसालों का पेस्ट बना लेंगे। आज हम ये भरवा करेले बिना लहसुन प्याज के बना रहे हैं। अगर आप लहसुन डालते हैं तो तेल की जगह आप इसमें लहसुन भी ऐड कर सकते हैं, नींबू भी ऐड कर सकते हैं। और दूसरी तरफ जो हमने नमक लगा करके करेले रखे हुए थे वो रेडी हो गए हैं। अब आपको इन्हें इस तरह से अच्छे से निचोड़ लेना है। इनका जो एक्सेस वाटर है वो आपको इस तरह से प्रेस करते हुए निकाल देना है, जो नमक की वजह से बना है इसमें। करेले रेडी करने के बाद अब आपको इन सभी करेलों में कट लगाना है इस तरह से, और जिनके बीज पके हुए हैं जिन करेलों के, आप चाहें तो उनके बीज निकाल सकते हैं और बीज के साथ, कच्चे बीज के साथ ये करेले ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो जिन करेलों के बीज थोड़े पके हुए थे उनके मैंने इस तरह से निकाल दिए हैं हल्के हल्के बीज। और सभी करेलों में कट लगाने के बाद अब आपको इनमें मसाला भरना है। तो जो मसाला आपने बना करके तैयार किया था वो आपको इसमें अच्छे से फिल कर लेना है। और जब आप इसमें मसाला भरें तो इतना ज़्यादा मसाला मत भरिएगा कि वो बाहर ही निकल जाए। अच्छे से मसाला भर करके इसे ऊपर से बंद कर दें। अब आपको गैस पर एक कढ़ाई लेनी है और इसमें हम ऐड करेंगे सरसों का तेल। तेल को आप अच्छे से गर्म कर लें। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं जो भी आप अपने किचन में यूज़ करते हैं। तेल के अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा जीरा। अब आपको इसमें जो आपने करेले बना कर रखे हुए हैं, भर कर रखे हुए हैं मसाला, वो आपको इसमें एक एक करके ऐड कर लेने हैं। इस तरह से सभी करेले हम एक साथ इसमें ऐड कर लेते हैं। भरवा करेला बनाना बहुत ज़्यादा आसान होता है, ईजिली बन जाता है। सभी करेलों को ऐड करने के बाद इस तरह से हल्का फ्राई कर लेंगे और अब आपको इसे ढक करके पका लेना है ताकि ये जल्दी पक जाए। थोड़ी थोड़ी देर में आपको प्लेट को हटा करके इसे चेक करते रहना है। जिस साइड से ये पक जाता है उस साइड से आपको हटा देना है और इस तरह से पलट पलट कर आपको इसे पका लेना है ताकि ये इक्वली अच्छे से पके।
और पाँच से छः मिनट के बाद आपके जो ये करेले हैं वो पक कर के तैयार हो गए हैं। चारों तरफ से इक्वली अच्छे से पक गए हैं। और इस तरह से ढक कर के पकाने से क्या होता है, करेले बिल्कुल सॉफ्ट बनते हैं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं, आसानी से टूट जाएंगे। तो ऐसा नहीं होता, कभी-कभी क्या होता है आप जब इसे पकाते हैं तेल में तो खुला पकाएंगे तो एकदम से टाइट हो जाते हैं, और अगर आप इस तरह से ढक कर के पकाएंगे तो एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। और जो ये करेलों का मसाला जो बाहर निकला है उससे क्या हुआ कि करेलों के बाहर भी मसालों का फ्लेवर आ गया है और मसाले बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहे हैं। करेला जो है वो हमारा बन करके तैयार हो गया है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। I hope आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।